हेलो फ्रेंड्स कैसे हुआ अपसब फ्रेंड्स आज देखें मैं अपना स्वीट प्रेटेटो वाइन दिखा रही थी यह बहुत अच्छी ग्रोध हो रखी है इसकी लेकिन इसमें इतने सारे केड़े लग गये हैं तो मैंने आज देखा काफी टाइम बार की बहुत ध्यानक अच्छी लगे हुए हैं और इनका मैं अगर कुछ ट्रीटमेंट ने करूंगी तो यह बहुत पास से दिखाती हैं तो इनका इलाज भी है मेरे पास मैंने कुछ दबा में रखी हुई है चो अपने सारे प्रांट्स में मेली बग वगर लग जाते हैं तो मैं उनमें यूज क सकते हैं अच्छी मुझे लग रहा है यह जमीन में लगने के कारण ही ऐसे इन में कीड़े लगे होगी कि मैंने जो पॉट में लगाया है उसमें इतनी कीड़े नहीं है और यह जो है मेरे घर के अंदर भी और सारे प्लांट है उनको यह खराब कर देंगे तो इनका ट्रीक् अच्छा होता है बहुत है स्ट्रॉंग इसकी फ्रिगेंस होती है तो मैंने 2 ml लिया है एक लिटर पाली में और मैं इसका स्पीर मैं पहले भी कर चुकी हूं इसके मैं फॉर्स टाइम करूंगी इतना बहाने केड़ा मैंने फॉर्स टाइम देखा है तो मॉर्निंग टाइम अच्छा करें दूप में नहीं करना चाहिए दूप में मतलब कि कुई फाइदा नहीं होता है अभी सुगे का टाइम है तो मैंने सुचा कि मैंने यह स्प्रेय कर देती हूं आप देखे कैसे यह इधर इधर भाग रहे हैं बस एक स्प्रेय मैंने किया है और अभी तो बहु स्प्रेय करने से बिल्कुल ही खताम हो जाते हैं यह देखे तो रंत ही है जाता है कि तेज होती है इसकी खुषबू जो है बहुत स्टॉंग होती है क्योंकि मेंने बग आशान हे श्चाहने से हटते महीं नजए उनके छोटे बेवी या उनके एक्स वगएरा हमारे मिटी में पड़े रह जाते हैं प्लांट के तो वह हमारे बाद में प्लांट्स अगर हम कोई और लगाते हैं तो उसमें भी ये फिर से मिली बख लग जाते हैं लेकिन मैंने जब से ये लीथाल यूज किया है अपने बहुत वहानक लग जाते हैं ये देखिए फ्रेंच बस एक एक स्विव में ही इनके खराब हो गई है तो मैंने इसमें डाल देना है एक जमीन के कारड़ इसमें इसमें के किरे वैसे लगते को नहीं है तो ये दवा हम अपने और भी प्लांट्स में यूज कर सकते हैं मैंने करा भी है तो अभी लेकिन मुझे इसमें करना था कि कि ये केड़े अगर मेरे घर के अंदर आजाएंगे तो वहां और वादे रखे हैं वह सारे मेरे प्लांट्स खराब हो जाने हैं तो इस तुरह मैंने इनका खात्मा कर दिया है ये बिलकुल ये देखिए ये हेल भी नी अब बहुत सारे स्प्री आप एंगे अभी बहुत सारे स्प्री करोंगी और शुच पत्या थोड़के में हटा भी देंगी काफी ग्रोथ हो रखे हैं इंको मैं थोड़ा सा कट करके छोटा भी करोंगी क्योंकि जमीन बहुत जादे इधर है तो ये फैलता ही जा रहा है और ये मैंने इंका ट्रिटमेंट कर दिया है फ्रेंट्स तो ये थी कुछ जानकारी कुछ स्प्री जो मैंने किया है अपने प्लांट्स पे तो बताइएगा कैसी लगी मेरी वीडियो और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करीगा फ्रेंट्स ये हम और भी प् करूँ है च्चरः कर दो